हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं एक पैनल को रिपेयर करने जा रहा हूं जिसके अंदर एक अनोखा problem है। अगर आप LCD LED TV repairing का काम करते हो तो आपके पास एक ना एक ऐसा problem जरूर आया होगा। तो सबसे पहले आपको ये problem को समझाना पड़ेगा या समझने पड़ेगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस टाइप का पैनल problem को हम लोग कैसे सॉल्व करता हूँ, कौन से ऐसा वोल्टेज है और कहाँ पे वोल्टेज है जो कि हमें देना पड़ेगा एक्सटर्नली, जिसके बाद हमारा ये problem सॉल्व होगा। देखिए ये जो टीवी आया है हमारे पास, इस टीवी के अंदर पैनल के अंदर जब पिक्चर बनने जाता है तब जो चारों जो कॉर्नर है ना, जो साइड साइड है पैनल का, उसमें से थोड़ा थोड़ा करके हमें नीला नीला पिक्चर या ग्राफिक्स दिखाई देता है। उसके बाद हमें कुछ भी कोई भी चीज़ हमें दिखाई नहीं देता है, ग्राफिक्स भी नहीं बनते हैं। वो अब सबसे पहले देख लीजिए कि हमने इसके अंदर सप्लाई दे दिया हूँ और सप्लाई देने के बाद जब इसको ऑन करा और आपको धीरे धीरे अब ये जो पिक्चर जो है ना साइड साइड बन रहा है, आप अच्छे से देखिए और समझने की कोशिश करिए कि ऐसा problem अगर आपके टीवी के अंदर भी आए तो कैसे उसको सॉल्व किया जाता है मॉडिफाई करके। यहाँ पे देखिए ये जो नीला नीला आप लाइनिंग देख रहे हो ना, इसके अंदर यही problem है। धीरे धीरे करके ये नील नीला जो हिस्सा है ना ये बढ़ेगा और जैसे ही बढ़ेगा और लास्ट में जाके जो है पिक्चर जो है नहीं बनेगा। इस टाइप का problem को आप जो है पैनल का problem कह सकते हो। और ऐसा problem हम लोग बहुत सारे रिपेयर कर चुका हूँ और इस टाइप का problem उसी पैनल्स के अंदर देखने को मिलता है जिसके अंदर साइड कॉप लगे होते हैं। यहाँ पे देखिए एक साइड कॉप आईसी लगा हुआ है। तो अब हमें इस साइड कॉप आईसी का डेटा शीट हमें निकालना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि इसके अंदर कौन सी ऐसी वोल्टेज है जो कि मिसिंग है, और उस वोल्टेज को हम लोगों को जो पैनल का पीसीबी होता है, टिकॉन पीसीबी होता है, वहाँ से लेकर वोल्टेज को यहाँ पे देना पड़ेगा। और यही problem के कारण ही इस टाइप का problem हमें देखने को मिलता है। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आपके पैनल के अंदर जो कॉफ आईसी लगे होते हैं उस कॉफ आईसी का डेटा अगर आपको लेना है तो आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो ये देखिए उस कॉफ आईसी का डेटा शीट, जो कॉफ आईसी और जो कॉफ का जो पत्ते हमारे पैनल के अंदर लगा हुआ है वही सेम टू सेम वाला ये हमारा कॉफ आईसी का डेटा शीट है। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया कि अगर आपको किसी भी कॉफ आईसी का अगर डेटा शीट चाहिए तो गूगल पे जाके सर्च कीजिए Dip Electronics lab dot com, आपको वहाँ पे हमारा जो एक वेबसाइट मिल जाएंगे Dip Electronics lab dot com नाम पर, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो चलिए आप देख लेते हैं कि इसके अंदर जो सीपीवी वोल्टेज और एसटीवी वोल्टेज है ना, वो हमें मिसिंग देखने को मिला था। यहाँ पे देखिए अब नीचे से जो यहाँ पे सीपीवी लिखा हुआ है और यहाँ पे एसटीवी लिखा हुआ है ना, इन दोनों के अंदर ही हमारा जो problem आते हैं। इस टाइप का problem अगर आपको किसी भी पैनल के अंदर देखने को मिलेगा तो आप 80 से 70 परसेंट यानी कि 70 से 80 परसेंट जो problem हमें देखने को मिलता है इस एसटीवी वोल्टेज मिसिंग होने के वजह से ही आते हैं कॉफ आईसी के अंदर, जो कि साइड कॉप लगे होते हैं।
और कुछ कुछ केसेस के अंदर जो सीपीवी वोल्टेज है ना, ये भी उसके निकट में आने के बाद वो वो भी खराब हो जाती है, इसका जो वोल्टेज है वो भी मिसिंग होने लग जाती है। तो हमें इन दोनों जो वोल्टेज है ना, इन दोनों वोल्टेज को हमें जो पैनल पीसीबी है उस पैनल पीसीबी से देना पड़ेगा। तो चलिए वही हम लोग करते हैं और आपको इस पैनल को रेडी करके दिखाते हैं। तो मॉडिफिकेशन करने के बाद आप एक बार टेस्ट कर लेता हूँ कि हमारा मॉडिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं। हमारा जो जो ये देखिए ये वीऑन का लोगो आ चुका है, हमने जो मॉडिफाई करा हूँ ये सक्सेसफुली हो चुका है। तो चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ से कौन सा ट्रैक को हमने मॉडिफाई करा हूँ, कहाँ पे कौन सा वोल्टेज हमने जो कॉफ आई है उसके अंदर दिया हूँ। मैं खास करके दो मैंने जोड़ा हूँ, जो एस टी वी होता है सी पी वी जो वोल्टेज होता है ना, वो दोनों वोल्टेज हमने इस पीसीबी के अंदर से दिया हूँ। यहाँ पे देखिए हमने इस जगह से दो वायर हमने लिया, यहाँ पे अच्छे से देखिए। और ये जो छोटे छोटे जो पिक्चर्स होते हैं ना, ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। उसके साथ ही साथ हमारे जो इंस्टाग्राम अकाउंट है ना, उसके अंदर भी आपको मिल जाएंगे कि मॉडिफिकेशन किस तरीके से करता हूँ। अगर आपको पिक्चर चाहिए ना, वो आप हमें सारे सारे जगह पे फॉलो कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे। और अगर आप जो मॉडिफिकेशन करने के बाद जो पिक्चर्स होते हैं वो भी हमने अपने वेबसाइट पर डालता हूँ, तो जाके आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हमने सीपीबी वोल्टेज और एसटीबी वोल्टेज को जो पैनल टिकॉन पीसीबी होता है वहाँ से एक जंपर जोड़ के, दो जंपर जोड़ के हमने साइड कॉप के अंदर जोड़ दिया हूँ और इसके बाद हमारा पैनल ठीक हो गया है।
तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है और इस टाइप का problem को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है आपको ये भी पता चल गया है। तो इसी तरीके का वीडियो अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो इसी वीडियो के नीचे एक रेड बटन दिखेगा, सब्सक्राइब करके उसके ऊपर प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। और लास्ट में और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको किसी भी चीज़ के ऊपर वीडियोस देखना है या अगर आपके मन में इलेक्ट्रॉनिक्स के लेकर या LCD LED TV repairing के लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है वो भी आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। आपका कमेंट का रिप्लाई जल्दी ही किया जाएगा और हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो भी बना दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.